नमस्ते दोस्तों, आज हम बहुत ही स्वादिष्ट Egg chowmein बनाएँगे और ये गर्मा गर्म Egg chowmein छोटे से बड़े सबको ही बहुत ही पसंद आता है। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो आइए देख लेते कैसे स्वादिष्ट Egg chowmein बनाते हैं। तो पहले मैं एक गिलास पानी कढ़ाई में पहले ही गर्म कर लिया, उसमें एक पैकेट चाउमीन को उबलने के लिए डाल दिया और one teaspoon white oil add किया। उससे चाउमीन चिपकती नहीं है, इसलिए वन टीस्पून वाइट ऑयल दिया और थोड़ा सा नमक दे दिया। आप चाउमीन से पानी फेंक देंगे और चाउमीन को सुखाने के लिए थोड़ा सा अलग रख देंगे। चाउमीन जब तक ठंडा हो रहा है तब कढ़ाई में टू टीस्पून वाइट ऑयल दे दिया। गैस का फ्लेम मीडियम में ही रखेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा पहले थोड़ा सा मूंगफली को फ्राई कर लेंगे। मूंगफली को फ्राई करने के बाद दूसरा प्लेट में शिफ्ट कर लिया। आप चाउमीन के लिए कुछ सब्जी कट के रख दिया, कुछ करी पत्ता, बारीक कटा हुआ एक प्याज, थोड़ा सा कैप्सिकम, थोड़ा सा गाजर और एक आलू बारीक कट के रख दिया। पहले तेल में करी पत्ता को दे दिया, उससे बहुत ही सुंदर फ्लेवर आता है। करी पत्ता से जैसे ही सुंदर खुशबू आने लगा तभी मैं यहाँ हाफ सूखी मिर्च को तेल के ऊपर डाल दिया, फिर प्याज को दिया। आप प्याज को थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। आप थोड़ा सा नमक ऐड किया और काटी हुई गाजर को प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। गाजर को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, उससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। अब मैं वन टीस्पून घी गाजर के ऊपर दे दूँगी, उससे टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। उसके बाद कैप्सिकम को डाल दूँगी, उसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। उसके बाद आलू को डालना है। आप सब सब्जी एक साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद दो हरी मिर्ची को डाल देंगे, थोड़ा सा चीनी देंगे और सब सब्जी को अच्छे से एक बार हिलाए के गैस का फ्लेम एकदम धीमा कर देंगे और ढक्कन लगा के सब्जी पकने तक रख देंगे। 10-15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब एक पैन में वन टीस्पून वाइट ऑयल दे दिया। आप गैस का फ्लेम मीडियम में रख के तेल को गरम कर लेंगे। मैं यहाँ दो अंडे में थोड़ा सा नमक मिला के अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे। फिर अंडे से ऑमलेट बना लेंगे। ऑमलेट बाद में देने से टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अब मैं यहाँ वन टीस्पून क्रश किया हुआ काली मिर्च को ऑमलेट के साथ मिलाएंगे। इस टाइम गैस का फ्लेम मीडियम में ही रखेंगे और ऑमलेट को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ऑमलेट फ्राई करने के बाद मैं यहाँ स्पैचुला से ही ऑमलेट को तोड़ के रख दिया। आप देखेंगे सब्ज़ी पक गया कि नहीं। तो सब्ज़ी अच्छे से पक गया है। आप जो उबला हुआ चाउमीन में सुखाने के लिए रख दिए थे उसको सब्ज़ी के ऊपर डाल देंगे। फ्राई किया हुआ बादाम को चाउमीन के ऊपर डाल देंगे। अब अच्छे से चाउमीन को सब्ज़ी के साथ, बादाम के साथ अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में ही रखेंगे। और थोड़ा सा धनिया पत्ता लास्ट में दे दिया। और फ्राई किया हुआ ऑमलेट को ऊपर से डाल देंगे। फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे चाउमीन के साथ। चाउमीन जब सब्ज़ी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए, तब एक ढक्कन सोया सॉस उसमें डाल देंगे और two teaspoon hot and chilli Maggi sauce उसमें डाल देंगे। अब ढक्कन ला के सर्व कर देंगे। तो मेरा गर्मा गर्म स्वादिष्ट Egg chowmein बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। अब भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।